प्रीमैच्योर इजैकुलेशन अर्थात shighrapatan बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। मेरे वेबिनार में जो लोग आते हैं, सौ में से नब्बे लोग ये बोलते हैं कि हमको shighrapatan का प्रॉब्लम है, और फिर साथ साथ उनको इरेक्शन का भी प्रॉब्लम होता है, टाइटनेस का प्रॉब्लम होता है। और shighrapatan के लिए लोगों ने बहुत सारी दवाई ली होती रहती है और वो चाहते हैं कि मैं उन्हें कुछ काउंसलिंग करूं, कुछ ऐसे नुस्खे बताऊं कि जिससे बिना दवाई का वो अच्छा कर सके। मैं बोलता हूं कि देखो, आपको जल्दी अच्छा होना है तो दवाई लेनी पड़ेगी, और नहीं तो आप शांति से दिमाग शांत रख के मेरा काउंसलिंग लेते हो, काउंसलिंग करके सीख लेते हो पूरा, मैं जो बता रहा हूँ वो, तो डेफिनेटली आप बिना दवाई का अच्छा हो सकते हैं। तो लोग बोलते हैं बताइए कैसा करना है, तो फिर मैं उनको बताता हूँ। जो कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी वाला अप्रोच जो है वो इसमें बहुत महत्व का रोल प्ले करता है। तो ये कैसा होता है ये समझना आपको बहुत ज़रूरी है। क्या होता है कि सबसे पहले क्या होता है कि एक्साइटमेंट होता है दिमाग में, सेक्सुअल एक्साइटमेंट। एक्साइटमेंट होता है कि कुछ विचार आते हैं, कुछ आप देखते हो किसको, कुछ टच करते हो, स्पर्श करते हो, किस करते हो, सुनते हो, सुनते हो, और वो विचारों से आपको सेक्सुअल एक्साइटमेंट आता है। सेक्सुअल एक्साइटमेंट आने के बाद में सेकंड स्टेप है सेक्सुअल अराउजल। बहुत अराउज हो जाता है जिसमें इरेक्शन होगा पेनिस का, और अराउजल होने के बाद में फिर इंसर्शन होता है, और इंसर्शन होके फिर ऑर्गेज्म होता है, मतलब इजैकुलेशन हो जाता है, डिस्चार्ज हो जाता है। अब ये जो साइकिल है, sexual excitement, arousal, orgasm, discharge, तो जो पूरी साइकिल है सेक्सुअल साइकिल, ये यदि साइकिल हम लंबी कर सके, इसका टाइमिंग बढ़ा सके, तो ज़्यादा एंजॉयमेंट होगा। तो ये जो सेक्सुअल थ्रेशोल्ड है, मतलब बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट आना और थ्रेशोल्ड बहुत कम हो जाना, ये प्रॉब्लम होता है प्रीमैच्योर इजैकुलेशन में। सेक्सुअल थ्रेशोल्ड कम होना मतलब कैसा है कि जल्दी वो फेंके जाता है, जल्दी डिस्चार्ज हो जाता है, थ्रेशोल्ड कम हो गया उसको बोलते हैं। और हमारा इरादा क्या होना चाहिए, हमारा इंटेंशन क्या होना चाहिए कि सेक्सुअल थ्रेशोल्ड बढ़ना चाहिए। कम हो गया तो जल्दी डिस्चार्ज हो जाएगा। अच्छा, फिर कम क्यों होता है? कम ये होता है, कम इसलिए होता है कि दिमाग में विचार आए, विचार निगेटिव विचार है। निगेटिव विचार कौन से है? होगा, नहीं होगा, क्या होगा, पिछले बार फेल हो गए थे, अभी कैसा होगा, अभी नहीं जमेगा तो वो पार्टनर क्या बोलेंगी, कोई आएगा, कुछ होगा क्या, मतलब ऐसे विचार चालू है, तो सब निगेटिव विचार है। उससे क्या हो रहा है, उससे एंग्जाइटी बढ़ रही है, एंग्जाइटी बढ़ रही है। जब एंग्जाइटी बढ़ जाती है तो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जो है, जो हमारे नर्वस सिस्टम के दो पार्ट है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और parasympathetic nervous system. Sympathetic nervous system over active हो जाती है। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम यदि ओवर एक्टिव हो गई तो आपका सेक्सुअल थ्रेशोल्ड कम हो जाता है।
सेक्सुअल थ्रेशोल्ड कम हो गया तो ये साइकिल है, एक्साइटमेंट, अराउजल और ऑर्गेज्म, ये साइकिल छोटी हो जाएगी, जल्दी डिस्चार्ज हो जाएगा। फिर हमें क्या करना होगा कि जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जो है, जो ओवर एक्टिवेट हो रही है, उसको ओवर एक्टिवेट न होते हुए पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को ओवर एक्टिवेट करना होगा। इसका मतलब क्या है कि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम क्यों हो रही है ओवर एक्टिव? विचार आ गया, न्यूरोनल पैटर्न्स है, निगेटिव थॉट्स है, चिंता वाले थॉट्स है, और वो निगेटिव थॉट्स जो है वो निगेटिव थिंकिंग जो कंटिन्यूस चालू हो जाती है, एक थॉट आ गया उसको थिंकिंग चालू हो जाती है, और वहाँ से फिर जो एंग्जाइटी होती है, अब वो जो थॉट आ रहा है तो उसको वहीं डिस्प्यूट करना। कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी में बोलते हैं डिस्प्यूट करो। डिस्प्यूट करो मतलब अपने आप को पूछो, अपने आप को ये पूछो कि क्या मुझे कोई शारीरिक प्रॉब्लम है? शारीरिक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरा ब्लड प्रेशर नॉर्मल है, मेरा थायराइड का टेस्ट नॉर्मल है, टेस्टोस्टेरॉन बिल्कुल ठीक है, लिंग का आकार, लंबाई, गोलाई वो सब ठीक है। टेस्टोस्टेरॉन की लेवल ठीक क्यों है? क्योंकि बच्चे भी है पहले, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेक्स अभी तक जम रहा था, डायबिटीज़ भी नहीं है, ब्लड प्रेशर भी नहीं है, सब तो ठीक है। फिर मुझे ऐसा निगेटिव थॉट क्यों आ रहे हैं? डिस्प्यूट करो, अपने आप को सवाल करो। अच्छा, मुझे इसलिए आ रहे हैं कि मैं उस समय फेल हो गया था, एक बार फेल हो गया था। अच्छा ठीक है, एक बार फेल हो गया था, उसके बाद में तो मैं दो चार बार अच्छा किया है, इसका मतलब मैं अच्छा कर सकता हूँ। अच्छा नहीं भी किया अच्छा, तभी एक बार फेल हो गया, इसका मतलब ऐसा है कि बार बार फेल हो जाऊंगा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। तो अपने आप को ऐसा डिस्प्यूट करना है। क्या होता है कि हमारा ब्रेन जो है वो न्यूरोप्लास्टिक है, न्यूरोप्लास्टिसिटी है न्यूरॉन्स की। इसका मतलब ऐसा है कि ब्रेन में जो न्यूरॉन्स है, जो सेल्स है, वो प्लास्टिसिटी है, मतलब वो मोल्ड हो सकता है। वो जो निगेटिव पैटर्न बना हुआ है उसको अपन पॉजिटिव कर सकते हैं, अपने आप को सवाल करके, अपने आप को क्वेश्चन करके कि नहीं नहीं सब ठीक है, एक बार फेल हो गया। जब मैं एक बार फेल हो गया, जल्दी डिस्चार्ज हो गया, उस दिन मुझे डर था, कोई आएगा ऐसा डर था, कोई पकड़ जाएगा ऐसा डर था, या जल्दी जल्दी निपटाना था, या मुझे वैसे ही कुछ तो भी मतलब अनजान कुछ भी एंग्जाइटी थी। अब तो कुछ भी नहीं है, एक बार फेल हो गया, इसका मतलब बार बार फेल नहीं होऊंगा। अच्छा एक बार फेल हो गया तो क्या वो मुझे छोड़ के जाने वाली है? क्या मुझे उल्टा पुल्टा बोल देंगे? जो भी विचार है वो आप यदि उसको क्वेश्चन करते हो, निगेटिव के थॉट्स पॉजिटिव करते हो, तो क्या हो जाएगा? जब पॉजिटिव थॉट आएंगे तो वो स्टिमुलेट करेंगे पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को। पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम स्टिमुलेट हो जाएगी, वो एक्टिवेट हो जाएगी, तो आपका थ्रेशोल्ड जो है वो जो कम हो गया था वो बढ़ जाएगा। मतलब ज़्यादा समय तक सेक्सुअल साइकिल चल सकती है, लंबे समय तक चल सकती है। सेक्सुअल थ्रेशोल्ड बढ़ गया, सेक्स थ्रेशोल्ड लंबे समय तक आप कर पाओगे, और फिर आपको वो जो प्रॉब्लम है वो जड़ से निकल जाएगा। तो आपने ये हर बार अपने आप को सवाल करना है, और सवाल करते ही आपको उसका जवाब मिल जाएगा कि नहीं नहीं पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम मेरे को एक्टिवेट करना है। अच्छा वो कैसे हो सकती है? और हो सकती है कि मैं योगा करता हूँ, मेडिटेशन करता हूँ, एक्सरसाइज करता हूँ, रिलैक्सेशन एक्सरसाइज करता हूँ। मैं लोगों को हिप्नोथेरेपी सिखाता हूँ और हिप्नोथेरेपी में लोगों को रिलैक्स करके वो इमेजिन करने लगाता हूँ कि भाई ये निगेटिव थॉट्स है, इसको पॉजिटिव कैसे करें। एक बार निगेटिव हो गया, एक बार ऐसा हो गया, मतलब ऐसा हो सकता है कि ऐसा बार बार अपने आप को पूछना, डिबेट करना, क्वेश्चन करना और जड़ से इसको निकालना, ताकि सेक्स थ्रेशोल्ड है वो बढ़ जाएगा और आपका इंटरकोर्स ज़्यादा समय तक चलेगा। इसमें दवा की कोई ज़रूरत पड़ेगी नहीं। मगर आपको यदि चाहिए कि नहीं नहीं मुझे अभी इतना समय नहीं है रुकने को, ये तो मैं फेल हो रहा हूँ, वो तो औरत जो है या पत्नी जो है या गर्लफ्रेंड जो है बोलती है कि नहीं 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 अभी तुम नहीं कर पाओगे तो हमारा रिश्ता ख़त्म, तो वो इमरजेंसी आ गई, उस समय फिर दवा ले लो। फिर हम दवाई देते हैं, एस एस आर आई दवाई है सब, मतलब selective serotonin reuptake inhibitor, S S R I, paroxetine, dapoxetine, ये दवाइयाँ हैं, बेंजोडाइजेपिन्स है, थायराइडिन्स है, साथ साथ पी डी फाइव इनहिबिटर देते हैं, स्प्रे देते हैं, मलम देते हैं, ऑयल देते हैं, एनिस्थेटाइज कंडोम्स बोलते हैं देते हैं, फिर वो स्टॉप स्टार्ट टेक्निक सिखाते हैं, फिर कीगल्स एक्सरसाइज सिखाते हैं, स्क्विज टेक्निक सिखाते हैं, मतलब सब तरह से उसके ऊपर हमला किया जाता है कि जैसे कि जल्दी अच्छा हो जाए। मगर यदि आपको कोई ऐसा जल्दी नहीं है, शांति का काम है, तो आप ये डिबेट करके, क्वेश्चन करके, कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी का ये हिस्सा है, उसका इस्तेमाल करके आप अपने आप को ठीक कर सकते हैं। आपको यदि कुछ प्रॉब्लम है तो आप हमें ऑनलाइन कंसल्टेशन कर सकते हैं, आप कॉल करो, हमारे नंबर नीचे दिए हुए उसके ऊपर कॉल करो, हम ऑडियो कॉल वीडियो कॉल से मैं आपसे बात कर सकूंगा। काम पड़ा तो वीडियो से देख लेंगे, बातचीत करेंगे और आपको यहाँ से दवाई रवाना करेंगे। ऑनलाइन सेक्स काउंसलिंग हमारा होता है, उसमें भी आप ज्वाइन होके ये पूरी जानकारी लेके आपका वैवाहिक जीवन आप अच्छा कर सकते हैं। Thank you very much.